नमस्कार दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों हमाच बात करने वाले हैं आज के मेस रासी फल के बारे में कि आज का दिन मेस रासी वालों के लिए कैसा रहेगा दोस्तों वीडियो आगर बढ़ाने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चै के नए दोर की सुरुवात होगी जी हां दोस्तों जैसे ही आप व्यवसाइक परियोजनाओं को पूरा कर लेते हैं वैसे ही आप हलका वे तानाव रही तुम्हेसुस करेंगे आज कई नए आउसर मिलेंगे आप नए आउसरों का सामना करने के लिए तैयार रहें आपके लिए पेच छेत्रों में बड़ी संभावनाएं हैं जिने आपको तलासना है नई सोच और नए नजरिये से आप आगे बढ़ेंगे जिससे आपकी रशनात्मक छमता और बढ़ जाएगी पारवारिक जीवन बस यूँ समझ लिए लीजिये जैसे जिन्दिगी ने आपके समक्ष कोई खाली कैनवास रख दिया हो और अब इस कैनवास पर चित्रों में रंग आपको ही भरना है अतीत के एक दोर की समाप्ती होगी और एक नया दोर सुरू होने वाला है संतान से सुक यात्रा में सफलता के योग बन रहे हैं जिया दोस्तों धन प्राप्ती के लिए लिए गए सभी प्रियासों में सफलता प्राप्त होगी विर्साय में अधिक से अधिक लाप्राप्त होगा धन की समझ से हैं अब समाप्त होने वाली है ने दोर की शुरुवात में होगा बड़ा धमाका और आपकी जिंद्गी में एक नया दोस्ट शुरू होगा जिससे आपका जीवन खुशी आलुई से भर जाएगा आपकी हर ख्वाइस पूर्ण होगी जी हाँ दोस्तों घर परिवार में खुशियों का महौल रहेगा घर परिवार में एविवातों जातकों के नए बंदनों में बंदने के योग हैं नए रिष्टों की शुरुवात होगी घर परिवार में खुशियालियां आएंगी जियां दोस्तों, घर परिवार में सिशू के जनम से घर में किलकारिया गूजेंगी, इस अवधी के दोराम दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ मदबेद उत्पन हो सकते हैं, समाज में मान सम्मान प्राप्त होगा, अपनी योगता के अनुसार पत्पृतिष्टा में व्र कटूता ने आने दें, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, अगर आप किसी ऐसे रिष्टे में हैं, जो अलग से हैं, और काफी समय से बात नहीं हो पाईए, तो आज बात बन सकती है, आपका प्यार आपको मिल सकता है, आज आपकी लव लाइफ के लिए यह समय बहुती महत् हो सकता है, दोस्तो आज आपके जीवन साती आपकी खुशियों में आपके साथ रहेंगे, और आपको प्रोचसाहित भी करेंगे, अपने जीवन साती को समझें छोटी छोटी बातों पर नाराज नहों, अपने जीवन साती की बातों को थोड़ी एहमियत दें, सब के सामने उन्हें सर्मिन्दा ना करें इससे आपके संबंद और अधिक मजबूत बनेंगे दोस्तों आज आप पूर्ण रूप से स्वस्त रहेंगे स्वस्त से संबंदित पुरानी समस्या समाप हो जाएंगी आज घर में किसी बुजर को स्वास्त संबंदित समस्या हो सकती है अपने स्वास्त का ध्यान रखें नियवित योग करें प्रणायम करें स्वस्त रहें